जैके दुखको आज हमको कुछ जेनरल इंफोर्मेशन लेंगे पाइगिन के बारे में जिसमें की होता है कि एक पाइल से दूसरे पाइल का डिस्टन्स एग्जिकुशन आज जैसे यह पाइल वन है और यह पाइल टू है और आज दूनों को करना है ठीक है जैसे यह समझे हो ग्रूप पाइल हो गया जो इसमें जो है कि आज कम से कम इसमें से चार पाइल करने हैं तो चार पाइल हम लोग कौन-कौन से कर सकते हैं तो उसके लिए क्या करेंगे हम लोग कि चार पाइल कौन-कौन से कर सकते हैं कि इसके लिए क्या होता है पाइल जैबली क्या होता है यह गाइड लाइन होता है ठीक है अंडर ग होता है 2.5 x दाया, ठीक है, डिस्टेंस बिटमें 1 पाइल to 2 पाइल for the execution at same day, it to be depend upon this formula, अगर वो 2.5 into B है, मदलब कि धाई गुना होना चाहिए, अब सब्सक्राइब कि पाइल का दायामेटर एक मुटर है, तो इसको 2.5 x करेंगे, is equal to 25, तो यह इतनी mm रहेगा तो ही, जो है वो एक पाइल से दूसरा पाइल हम लोग कर सकते हैं, otherwise यह पाइल हम लोगों को नहीं करने को मिलेगा, इसके बदले मम लोग दूसरा कोई पाइल ले लेंगे, जो उस location में होगा, उसको करना आपड़े जाएं, जो उस ट्राइटेलिए से अबब होगा, क्योंकि क्या होता है, चुछ सब्सक्राइब करते हैं, वाइब्रेशन से जो कॉंप्रेशन से ऐसमें डाले रहते हैं, यह फैडियर का शाँसरा से ज्यादा होता है, जो इसमें आपने पाइल का ज़ने वहादा तो वह क्या होगा कि जो इसके अगोगा कि यह कॉंप्रमाइस हो सकता है इसके लिए यह दोनों के लिए सेम लेह रखना है तो यह वाली फर्मूला है जैनल जो साइप राक्रिस फर्मूला है तो इसके भी आप लेंगें आपकी सब्सक्राइब करेंगे यह कर सकते हैं फिल इसका इसका देखेंगे मिनिमम एट आर्स हो गया या नहीं अगर नहीं में अगल एक फेल्स रखा जाता है अगर इस पाइल से इस पाइल पर जाने में अगर हमारा इटार से अबाब हो गया कॉंग्रिट कंप्रिशन के बाद ठीक है तो हम लोग यह पाइल फिर अगर इए पांच के बाद फिर दो तीन और छे करेंगे अगर्या नेर्शन के गलल थे यह जुआ है जो नाइमाद से फोगया चैनल कर दो से करो अगर ऑर जेक्षक्रया इसके बाद फिर फिर यह करो और फिर आइडल पर वर हो यह तो यही पाइल और शे बाली फिर वहाली फोरुर्मेट ज़ोख वहां इस एटी कूट के वह थे क्य यह सो बीदे फिर्ट साइब हम उने चाहिए तो उसका यह हुआ नोग हम उन्भी इतना क्या रहता है यह होता है कि और दूसरे पाल की मिनिम्मुम डिस्टंस आई कितनी होनी चाहिए तो उसका यह फर्मुला। दूसरा चीज यह है कि किसी ही जैसे कि अब हम लोग वेल्डिंग कितना तरते हैं यह जेनरल चीज है जेनरल इंफोर्मेशन है जो कि इस इंजिनियर को जाना बहुत जोरी है तो वेल्डिंग कितना होता है तो दाया इन्टू यह हम जितना है उससे हंडेड को मल्टिप्लाइब करते हैं तो इसको क्या से जोगा अब जैसे सब को देट बरती सर्ण का सरिया है ठीक है तो 32 इंटू 10 करो इस इक तो 320 mm होता है यानि कि यह एक लैप हो गया अब इस लैप में हमें 327 mm का विल्डिंग करना है तो कैसे कैसे विल्डिंग करोगे 100 and 10, 100 and 10 और बुझ्में जो है 110, ठीक है या 120 है, 100 and 10, 111 and 110 is equal to हो जाता है 320 mm अब इसमें क्या होता है कि यह जैसा आप रोड पकड़ लो तो एक दूसरे का जो भीगनिंग पॉइंट होता है यहां से मारा जाना चलिए और इंदर की तरफ मुखता है दूसरे बार वेलिदिए नौ यह जो उसका सब्सक्राइब करो यार बहुत कम सब्सक्राइबर है हमारे